नमस्कार आप देख रहें नियूस बाइसकोप और मैहूरा की श्रंजन आगामी लोकसभा और फिर उसके बाद होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए जहारखंड में राजनितिक सरगर्मी तीज हो गई है सभी प्रमुक पार्टियां चुनाव की तयारियों में व्यस्थ है तो आंदोलन के कोक से उपजी एक पार्टी भी अपनी तयारियों में लग गई है जहां मैं बाते कर रहा हूँ जहारखंडी भाषा खतियान संगहर्ष समीती की जिसके की नेता जैराम है आज जैराम के भावी राजनितिक जो उनकी सोच है उस पर बातचीत करूँगा और वो चुनावों को लेकर कितना गंभीर है इस पर भी बात करूँगा लेकिन साथ ही ये बात करने की कोशिश करूँगा कि क्या जैराम जहारखंड के अरविंद केजरिवाल बन सकते हैं ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूँ ये सब बताने के लिए हमारे साथ हमारे सहीयोगी मदन है मदन जी क्या लगता है कि जैराम अर्विंद केजरिवाल की जगा ले सकते हैं कुछ समानता अगर हम ढूंडें तो अर्विंद केजरिवाल की पार्टी का उदै भी एक आंदोलन से हुआ था यहां पर जैराम की पार्टी का भी जो उदय है वो आंदोलन के ठू ही हुआ है चाहे आप खत्यानी आंदोलन की बात कर लें भाशा को लेकर बात कर लें फिर अस्थानिय निती को लेकर बात कर लें जुमेंगे घुमेंगे गाएंगे हम वाइल्डवादी वाटर पार्क जाएंगे हम जुमेंगे घुमेंगे गाएंगे हम वाइल्डवादी वाटर पार्क जाएंगे हम वाटर पार्क में फुल ओन फन करेंगे फैमली संग वाइल्डवादी चलेंगे वाइल्डवादी एंड अम्यूजमेंट वाटर पार्क एक नए अवतार में तो तयार हो जाएगे वाइल्डवादी में अनलिम्टेड मस्ती के लिए यहां लोकर और कॉस्ट्यूम का कोई चार्च नहीं साथी तैतर स्वीट की हाइट से मल्ती लेन और बर्ड पार्क का भी ले फुल मजा वाइल्डवादी अम्यूजमेंट वाटर पार्क हजाम राची तो क्या समानता आप ढूंडते हैं? पार्टी बनाने की पूरी रूप डेखा तयार किया और उसके बाद एक जारखंडी भासा खतियान संगर समीती जो तयार किया है इसके माध्यम से वो आगे चुनाव लरने की भी घोशना कर रहे हैं अब इसका असर क्या होगा यह आने वाला वक्त बताएगा लेकिन जो बातें आप कह रहे हैं कि वो क्या अरविंद केजरिवाल बनने की कोशिस कर रहे हैं तो यह बात जरूर है कि जो कोई आंदोलन करता है तो वो पीछे मुर कर देखता है कि हाल के दिनों में आंदोलन से उपजगर किसने सफलता हासिल की और उसका रोल क्या था बस ठीक उसी तरह से अरविंद केजरिवाल को जो सफलता हासिल हुई है एक राज से दो राज में जो सरकारें बढ़ी है जब लोग प्रियता आपकी अलग-अलग राजियों में थोड़ी बढ़ती जा रही है तो ऐसे में उनके रोल मॉडल को भी अपनाने की कोशिस अब की जा रही है अब दो प्रमुख विशा इसमें हैं कि एक तो वो क्राउड फंडिंग की बात अरविंद के जरिवाल भी किये थे और वही बात अब जैराम कर रहे हैं जो प्रेस कॉंफरेंस उन्होंने हजारे बाद में किया, उसमें उन्होंने ये बताया कि क्राउंट फर ऐंडिंग के जरिए जो है, आर्थिक सहीज़ हो पार्टी के लिए यह इकटा करना चाहते हैं और विदेशों से भी फर फंडिंग हो रही है, उन्होंने कहा कि अभी 1 ल साथन वह स्के लिए पैसे तो फिर आपके पास अगर पैसे नहीं होंगे तो फिर उन चुनावी चुनाओ में खर्च होंगे यह पिर जो राजनितिक पार्टियां आपके सामने हैं उससे कैसे मुकाबला कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे बड़ा जो एक तरह से साधन चाहिए वो पैसा है तो क्राउड फंडिंग एक जड़िया है जिसके माध्यम से जैराम ने स्विकार भी किया कि हमारे पास पैसे अब भी आर्थिक सही योग मिलता था पार्टी को चलाने के लिए तो एक समानता और दिग्या दो समानता तो हमने ढूंड ले कि आंदोलन से ही आम आदमी पार्टी का भी उदय हुआ और विंके दिख्षाएं रखती है कि यहां चुनाव लड़ने में उन्हें सही योग मिलेगा अब बिलकुल और तीसरा जो समानता आप ढूंडेंगे तो वह यह जो हमारा आगे का निरनय होगा उसको हम राह सउमारी के माधयम से आगे रेचलेंगे छनता जो कहेगी देखें यह बात tmia है कि अगर जैराम ही अपने मंद से अगर निरनय लेने लगेंगे तो կही के कि डिसीजन को सीधे तोर पर स्विकार कर लेना साधारन बात नहीं होती है इसलिए अब जैराम ये समझ रहे हैं कि लोगों को अगर हमें साथ लेकर चलना है और जो अपने करियर की सुरुवात करनी है एक पारी तो आपने अच्छे से चल लिया कि भाई छात्रों को लीड किय चात्रों के आंदोलन को आपने अच्छे तरीके से आवाज मुखरता से उठाया और उसमें आपको सफलता भी हां से लिए जब दूसरी पारी राजनितिक तोर पर आप सुरुवात करेंगे तो वहां चुनोती काफी है क्योंकि देश अस्तर से लेकर के प्रदेश अस्तर के जो बड़ी बड़ी पार्टियां है जो साट साल सतर साल से अपने संगठन को तयार किया है जो हर टोले मुहले तक पहुँचकर पहले से ही लोगों तक अपनी पहुँच बना रखा है उसमें सेंदमारी करनी होगे आपको फिर उसमें से ठीक है युवा जो होंगे जो पिरि कर रहे तें उसको अपने और आकर्षित करने के लिए एक लंबी मेहनत और एक लंबे दोर तक जो है आपको उसके पास चलना होगा और फिर वही एक तरीका काम्याब हो सकता है कि आप रायसुमारी के माध्यम से लोगों के बीच पहुंच सकते हैं उनके दिल को जीत सकते हैं और उनको अपना समर्थन के लिए तैयार कर सकते हैं एक और बात मतंजी जो मेरा ध्यान जाता है मैं उस दौर में वापस अगर लोटू जहां अरविंद के जरिबाल जो है वो अन्ना हजारे वाले आंदोलन में थे और उसके बाद कुछ से एक डीड़ सालों तक की अगर हम बात करें तो उनके पास भी एक लिस्ट होती थी जो बड़े निताओं पर वो भरष्टाचार के आरोप लगाते थे तो वो समानता भी यहां दिख रही है जैराम ने बीजेपी पर भी वो तंज कसने से पीछे नहीं हटते उन पर भी आरोप लगाते हैं जेमेम के साथ भी जो है वही बात है उसके लिए भी उनका मानना है कि हाँ एडी जो है उनके पीछे पड़ी रही यहां तक उन्होंने कह दिया कि अगर एडी का यही हाल रहा तो जीएमेम और बीजेपी का गटबंधन हो सकता है तो जो एक अरविंद केजरिवाल कहते थे कि हाँ वो सम मिले ह हुए हैं वाली बात तो यह चीज जो है यहां पर आपको दिखती है क्योंकि एक तरफ तो जैराम गटबंधन की बात भी कर रहे हैं और फिर वो जीएमेम और कॉंग्रेस दोनों पर जो है आरोप तो कसते ही हैं बीजेपी को भी नहीं छोड़ते हैं तो फिर वो गटबंध हैं हम बेदाग हैं और सारे के सारे लोग जो हैं दागदार हैं यह काम तो अब चलता ही रहता है राजनिती में अब दूसरे की तारीफ नहीं होती है तो यह माल लिया जाए कि जैराम अब राजनिती सीख रहे हैं बिल्कुल आप इस या सीख गए हैं अगर आप वो जो अपने आंक्रे देते हैं कि 8000, 4000, 3000 सभाओं को संबोधित किया घंटे घंटे जो है लगातार बोलते रहते हैं तो वो एक प्रैक्टिस का चीज है अगर आप एक ही चीज पर अध्यान करेंगे एक ही चीज पर डिवेट करेंगे तो उस पे आप प्रति दिन कुछ न कुछ न दाग बताते हैं आगे भी हो पाएंगे क्या सत्ता की कमान एक दिन उनके हाथों में भी आएगी ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिसके लिए उन्हें कठिन परिश्रम तो करना ही होगा जनता का विश्वास भी जीतना होगा जो सबसे बड़ी चुनाती है अब ये आपसे अनुमती चाहेंगे मदन इसको टोफी से नमाजे हैं लगता है समाधी लेली अड़े पुराएं अड़े पुराएं अड़े पुराएं अड़े पुराणा दो टॉप टेक्सिमिन जो जोडे तो छोडे नहीं मजबूती ही हमारी पहचान